लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए सभी राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुट गई हैं। एक वक्त तो खूब शोर शराबे के साथ विपक्षी दलों ने एक गठबंधन भी बनाया था, लेकिन अब जब चुनाव नजदीक हैं तो गठबंधन की स्थिति दिन पर दिन खराब होती जा रही है। हम ऐसा इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि विपक्षी गठबंधन I N D I A की बैठकों में ममता बनर्जी शामिल हो रही थीं, लेकिन जब टिकट बांटने की बारी आई, टिकट देने की बारी आई तो कांग्रेस को उन्होंने नजरअंदाज करके बंगाल की सभी बयालीस सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया। ममता बनर्जी के इस फैसले के बाद गठबंधन की पोल खुल गई। अब टीएमसी ने पूर्वोत्तर के राज्य Meghalaya के लिए भी अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करके बगावत का बिगुल फूंक दिया है। आपको बता दें, टीएमसी ने Meghalaya की तुरा लोकसभा सीट पर जेनिथ संगमा को टिकट दिया है। Meghalaya में लोकसभा की दो सीटें हैं। जेनिथ संगमा राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री Mukul Sangma के भाई हैं। टीएमसी के इस फैसले से उन चर्चाओं पर भी विराम लग गया जिसमें यह कहा जा रहा था कि कांग्रेस और उसके बीच Meghalaya की दो सीटों के लिए वार्ता हो रही है। भले ही बंगाल में टीएमसी से पहले कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार नहीं उतारे, लेकिन वो तुरा और शिलोंग सीट के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर चुकी हैं। यहां भी वो बगावत दिखा रही हैं। कोलकाता के ब्रिगेड परेड मैदान में हुई टीएमसी रैली में Mukul Sangma मौजूद थे। दो हज़ार इक्कीस में वो कांग्रेस का हाथ छोड़कर टीएमसी में आए थे। लोकसभा की रैली में मुकुल ने कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सीट बंटवारे के लिए टीएमसी ने काफी इंतजार किया है। मुकुल ने कहा कि टीएमसी ने काफी इंतजार किया, लेकिन कांग्रेस ने बिना इंतजार किए पिछले हफ्ते Meghalaya के लिए अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी। कांग्रेस के साथ समस्या यही है कि वो जमीनी हकीकत से कट चुकी है। टीएमसी ने पश्चिम बंगाल की सभी बयालीस लोकसभा सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। यूसुफ पठान और यूसुफ पठान और कीर्ति आजाद लोकसभा उम्मीदवार के रूप में इस लिस्ट में शामिल हैं। पार्टी ने बारह महिला उम्मीदवारों के साथ लैंगिक प्रतिनिधित्व को भी प्राथमिकता दी है। टीएमसी चीफ और मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पहले भी ये बात कह चुकी हैं कि वो बंगाल में अकेले चुनाव लड़ने वाली हैं। उम्मीदवारों की लिस्ट जारी होते ही इस बात पर भी मुहर लग गई है। टीएमसी की लिस्ट में सोलह वर्तमान सांसद शामिल हैं। पार्टी महासचिव अभिषेक बनर्जी डायमंड हार्बर से चुनाव लड़ेंगे। शत्रुघ्न सिन्हा को आसनसोल से टिकट दिया गया। पश्चिम बंगाल में I N D I A गठबंधन के टूटने की कई वजहें बताई जा रही हैं। राजनीतिक पंडितों का कहना है कि टीएमसी और कांग्रेस के बीच गठबंधन न हो पाने के पीछे मुख्य वजह कांग्रेस के नेता Adhir Ranjan Chowdhury की बयानबाजी है, क्योंकि अधीर पिछले साल से लगातार ममता के खिलाफ बयान दे रहे थे। ऐसे में अब ये साफ हो गया कि ममता अधीर रंजन के खिलाफ कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहती। यही वजह है कि ममता बनर्जी ने अधीर रंजन को हराने के लिए पार्टी के सबसे कद्दावर चेहरे को मैदान में उतारा। ममता बनर्जी का बंगाल में अकेले चलने का फैसला कांग्रेस के लिए चौंकाने वाला है, क्योंकि उन्होंने पहले कई बार मंच से कांग्रेस के नेतृत्व पर उनके सुझाव और प्रस्ताव अस्वीकार करने का आरोप लगाया था। इसके बाद उन्होंने बंगाल में अकेले चुनाव लड़ने का फैसला कर लिया।
जानकारों की माने तो राहुल गांधी जब अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के साथ पश्चिम बंगाल पहुंचे थे तो उस वक्त ममता बनर्जी को यात्रा में शामिल होने के बारे में जानकारी नहीं दी गई थी। कई मीडिया रिपोर्ट्स में भी इस तरह की खबरें आई। तब ममता ने राहुल गांधी का नाम लिए बिना कहा कि वो पश्चिम बंगाल में यात्रा करने जा रहे हैं और हमें पता नहीं है। शिष्टाचार के नाते भी उनको इस बात की जानकारी नहीं दी गई थी और बताया यह गया कि ममता उससे खासा नाराज थी। कांग्रेस के नेताओं ने ममता के इस दावे को पूरी तरह से खारिज किया। उन्होंने बताया कि ममता बनर्जी सहित I N D I A गठबंधन के सभी साथियों को यात्रा के बारे में पूरी जानकारी थी। जानकारों ने स्थिति को लेकर ममता बनर्जी के फैसले पर अपनी राय भी दी है, लेकिन हकीकत तो यह है कि ममता बनर्जी से न सिर्फ बंगाल में सभी सीटों पर प्रत्याशी उतारे हैं ममता बनर्जी ने, बल्कि मेघालय की एक सीट पर भी प्रत्याशी उतारकर उन्होंने बगावत का बिगुल फूंक दिया है। ममता बनर्जी जब पश्चिम बंगाल में अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर रही थी तब यह कहा गया कि I N D I A गठबंधन पूरी तरह से धराशाही होता दिख रहा है, क्योंकि बड़े बड़े चेहरे उससे हटते दिख रहे हैं, पिंड छुटाते दिख रहे हैं, एक तरीके से यह कह सकते हैं आप। लेकिन जब मेघालय के लिए उन्होंने सीट का ऐलान कर दिया तो निश्चित तौर पर इस बगावत को स्पष्ट तौर पर देखा गया। इस लिहाज से भी क्योंकि लगातार कांग्रेस की तरफ से बात कही जा रही थी कि मेघालय की दो सीटों के लिए अभी भी बातचीत चल रही है, लगातार हम चर्चा में हैं, संपर्क में हैं, लेकिन जिस तरीके से ममता बनर्जी ने मेघालय की सीटों का ऐलान किया, अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया, निश्चित तौर पर अब ये बात स्पष्ट होती दिखाई पड़ रही है कि I N D I A के अस्तित्व पर अब किसी भी तरह से कोई भी संशय नहीं है कि वो चुनावी मैदान में मजबूती के साथ एन डी ए के बरक्स उतरते दिखाई पड़ेगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।